Hello guys, welcome to your channel DOER CLASSES। आज हम आपके साथ डी. आर. खुल्लर की भूगोल, जो कि मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, स्पेशली फॉर जो एस्पिरेंट जिनका ऑप्शनल GEOGRAPHY है उनके लिए तो एक तरीके से एक जगह पे पूरे के पूरे टॉपिक्स का कंपाइलेशन और बहुत बेहतर तरीके से आ, आ, इन्होंने किया हुआ है। उस बुक का रिव्यू लेकर आए हुए हैं। तो चलिए इसमें देखते हैं कि क्या-क्या चैप्टर्स हैं और इस बुक को आ, किस तरीके से आप अपने आ, स, आ, मतलब पढ़ाई में इंक्लूड करके आप किस तरीके से उसको बेहतर बना सकते हैं, इस चीज़ को भी आप यहाँ से समझ सकते हैं। और लास्टली आप इस चीज़ को डिसाइड कर सकते हैं कि आपके ऑप्शनल स्पेशली सब्जेक्ट के लिए कहीं तक कुछ परसेंट ये जीएस यानी जिनका ऑप्शनल नहीं है उनके लिए भी ये हेल्पफुल हो सकती है। बट कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो आपको पेपर वन में या पीटी में इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, वो भी यहाँ पे दिए रखे हुए हैं, क्योंकि ये स्पेशली जिनका GEOGRAPHY ऑप्शनल है उसको फोकस करते हुए सारे के सारे चैप्टर्स को इसमें कंपाइल किया गया है। तो ये डाउट जनरली मुझसे, क्योंकि मैंने लास्ट जो इसका एडिशन था उसका भी रिव्यू किया था और बहुत सारे मैसेजेस इससे रिलेटेड आए थे कि क्या सर ये ऑप्शनल मेरा नहीं है तो क्या उसके लिए ये इंपॉर्टेंट रहेगी। हाँ, इंपॉर्टेंट तो ऑब्वियस सी बात है कि डेटा वही सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, बट एक बेहतर कंपाइलेशन जो बुक कर देती है वही कहीं ना कहीं आपकी पढ़ाई को बहुत बेहतर कर पाती है, क्योंकि एक जगह पे अगर आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो आप बेहतर वो कर पाते हैं। लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से इस बुक को पढ़ें तो कहीं ना कहीं एनर्जी आपकी बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगी। बट हाँ, अगर आपका ऑप्शनल है तो ये आपको बहुत बेहतर तरीके से इंक्रीमेंट आपके सब्जेक्ट में करेगी, चाहे वो यूपीएससी का ऑप्शनल हो या एज वेल एज पीसीएस का ऑप्शनल हो, हर जगह ये सारे टॉपिक को इन्होंने कंपाइल किया है। क्योंकि जनरली बहुत सारे बुकों में सिर्फ फिजिकल GEOGRAPHY मिलती है, बहुत सारे बुकों में इंडियन GEOGRAPHY मिलती है, कुछ स्पेसिफिक बुक हमें ह्यूमन GEOGRAPHY की खरीदनी पड़ती है जो कि टॉपिक ऑप्शनल में ह्यूमन GEOGRAPHY पूछा जाता है, ना कि हमारे जीएस में। तो ह्यूमन GEOGRAPHY की अलग बुक, तो वो सारा कंपाइलेशन और बुक भी अगर हम खरीदते हैं तो वो भी इतनी बेहतर नहीं रहती है कि अगर उसको आप बहुत बेहतर तरीके, उसमें भी क्योंकि चैप्टर्स हमें छांटने पड़ते हैं, तो इन्होंने वो सारी चीज़ों को, समस्याओं को, क्योंकि लास्ट जो एडिशन था इनका उसमें इन्होंने ह्यूमन GEOGRAPHY पे ज़्यादा ज़्यादा फोकस नहीं किया था। इस बार इन्होंने उस बुक को बेहतर किया है, इसीलिए ये बुक थोड़ा सा और ज़्यादा मोटी हो गई है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब अप्रॉक्स मुझे लगता है क्योंकि इसमें यूनिट वाइज है, यूनिट वाइज चैप्टर और पेजेस दिए गए हैं, इस वजह से इसके पेजेस एग्जैक्टली मैं नहीं बता सकता हूँ, लगभग मैं अंदाज़ा लगाता हूँ कि अप्रॉक्स वन थाउजेंड पेजेस से ज़्यादा है इस बुक में। आप देख सकते हैं ऑलरेडी इसकी कितनी ज़्यादा मोटाई है। तो ये टोटल बुक आपको मुझे लगता है कि मार्केट में ये बुक आपको 550 से अप्रॉक्स बीस तीस रुपये ऊपर नीचे, जैसा आपके यहाँ पे डिस्काउंट है उस आधार पे आपको मिल जाएगी। और अगर आप हमारे पास से, यानी हमारे जिस स्टोर से हमने अपना टाई अप किया हुआ है उस स्टोर से अगर आप मंगाना चाहते हैं तो आपको वीडियो के लास्ट में वहाँ की पूरी डिटेल मिल जाएगी, आपको कॉन्टैक्ट नंबर, आप वहाँ से इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं, आप होम डिलीवरी करा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस बुक में क्या ऐसा है, कौन-कौन से चैप्टर हैं। तो आप देख सकते हैं ये बुक डी आर खुल्लर, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय कालका। चैप्टर्स की चलिए अब बात कर लेते हैं डायरेक्टली, क्योंकि ये बुक बहुत ज़्यादा आप देख सकते हैं वन थाउजेंड पेज से ज़्यादा ही मुझे लगता है कि होगा। तो पिछली बार का एडिशन मैंने पढ़ा था, उसमें कुछ चैप्टर्स यानी स्पेशली ह्यूमन GEOGRAPHY आपको बहुत बेहतर नहीं मिल पा रही थी और आंकड़ों में बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं स्पेशली जनसंख्या से रिलेटेड आंकड़ों में कई जगह बहुत सिली सिली मिस्टेक्स देखने को मिली। बट इस बुक ने बहुत सारे सुधार के साथ एक अप्रॉक्स मुझे लगता है कि सात आठ साल बाद इन्होंने इस बुक को एडिशन किया है, क्योंकि ऑब्वियस है कि अगर आप एक जगह पे पूरे के पूरे ऑप्शनल को कंपाइल करना चाह रहे हैं तो आपको एक मेहनत बहुत ज़्यादा लगेगी। तो शायद मुझे लगता है कि इसीलिए इतना टाइम लग गया इसके दोबारा एडिशन निकालने में। और ये लास्ट ईयर मुझे लगता है एडिशन इनका आया था, थोड़ा सा मैं लेट हो गया रिव्यू करने के लिए। ये देख सकते हैं आप सेवनटीन एडिशन है, ये टू थाउजेंड नाइनटीन में आया है ये। ओके, तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चैप्टर हैं। जो भी नए स्टूडेंट हैं जो अपना ऑप्शनल GEOGRAPHY रख रहे हैं उनके लिए ये मुझे लगता है कि समझना आसान होगा इस बुक को देखने के बाद कि किस तरीके से वो इस बुक को लें या उनके लिए हेल्पफुल रहेगी कि नहीं रहेगी। हर चीज़ को आप इस उसमें आ, देख सकते हैं। चलिए सॉरी, आपको पहला चैप्टर जैसे कि ऑब्वियस है कि भू आकृति विज्ञान, जियोमॉर्फोलॉजी, सारा का सारा आप इस कंटेंट और अपना सिलेबस उठाकर इस कंटेंट के तहत आप इसको मैच करा सकते हैं। आप देखेंगे कि 95% कंटेंट इन्होंने इसमें एक तरीके से डाल लिया है, एक तरीके से इन्होंने इसमें समाहित कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं भू आकृति विकास, अवक्षेपण, भूपर्पटी, ये सारी चीज़ें हो गई, भूकंप, सुनामी और अपरदन प्रदेश, अपरदन पृष्ठ, ये सारी चीज़ें एंड इन्वायरमेंट को भी थोड़ा सा चैप्टर इसमें डाल दिया गया है लास्टली। एंड फिर जलवायु विज्ञान एंड उसके पश्चात ओशनोग्राफी, समुद्र विज्ञान, फिर जीव, फिर इन्वायरमेंट GEOGRAPHY, फिर ये यहाँ से शुरू होता है ह्यूमन GEOGRAPHY, जो कि लास्ट एडिशन में उतना बेहतर तरीके से सिर्फ रफली ऊपर ऊपर उन्होंने चीज़ों को दिखा दिया था, उतना बेहतर कंपाइलेशन नहीं किया था। आप देख सकते हैं, आप ह्यूमन GEOGRAPHY का चैप्टर आप उठाइए, वहाँ से सिलेबस देखिए पूरा का पूरा एक तरीके से, जैसे क्षेत्रीय विभेदन, प्रादेशिक संश्लेषण, द्विभाजन, द्वैतवाद, पर्यावरण संभववाद, मात्रात्मक क्रांति, अवस्थिति विश्लेषण, उग्र सुधारवाद, व्यवहारिक, मानवीय भूगोल, सॉरी कल्याणकारी एंड लैंग्वेजेस, धर्म एंड निरपेक्ष, विश्व के सांस्कृतिक प्रदेश, मानव विकास सूचकांक, सारे चैप्टर इन्होंने कंपाइल किया। फिर इकोनॉमिक GEOGRAPHY, पांच चैप्टर एग्जैक्टली पांच टॉपिक ह्यूमन GEOGRAPHY में आपको GEOGRAPHY ऑप्शनल में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं वन एंड इकोनॉमिक GEOGRAPHY, फिर population and settlement geography and regional planning and last model theories and law and human geography. सारे मॉडल्स, चाहे वो माल्थस हो, मार्क्स हो, चाहे फिर वो आप डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल हो, क्रिस्टलर लॉश एंड केंद्रीय यानी सेंट्रल प्लेस थ्योरीज के मॉडल हो, वॉन थ्यूनन हो, वेवर हो, या अंतःभूमि बहिर्भूमि सिद्धांत हो, अंतर्राष्ट्रीय सीमा एवं सीमांत के क्षेत्र, ये सारे क्वेश्चन आपको मेंस में कई बार आपको यूपीएससी स्टेट पीसीएस में देखने को मिलेगी, लेकिन इनका कंपाइलेशन बेहतर कहीं नहीं मिल पाता है जब तक कि हम कहीं ना कहीं बहुत सारी बुकें ना खरीदें तो उससे आपको एक जगह पे बेहतर तरीके से आपको मिल सकती है। मुझे तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतर लगी। अगर आपने पहले से इस बुक को परचेज़ कर रखा है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, लेकिन हाँ, अगर अगर आप ऑप्शनल को लेकर थोड़ा सा भी दिमाग में डाउट आपके है तो आप इस बुक को परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी कहता हूँ, फाइनली डिसीजन आपका ही है। हमारा सिर्फ काम है बुक के बारे में बताना और वो कहाँ पे यूटिलाइज आप कर सकते हैं और किस तरीके से वो आपके पढ़ाई को बेहतर कर सकती है। चलिए आगे चैप्टर्स की बात कर लेते हैं। आपने देख लिया, मैंने दिखा दिया पॉपुलेशन सेटलमेंट, प्रादेशिक, एंड आप पॉज करके आप अपने चैप्टर्स को देख सकते हैं। तो ये था पेपर वन। तो मैंने वही कहा कि इसने इसको एग्जैक्टली ऑप्शनल के पर्पज से पेपर वन में क्या-क्या टॉपिक आते हैं, ये सारे topic geomorphology, climatology and total paper one में आप दस टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। वो दस के दस टॉपिक यहाँ पे कंपाइल कर दिए गए हैं। लास्ट एडिशन में ऐसा नहीं था। And Indian geography, Indian geography के लिए आप अन्य बुक को भी मैंने रिव्यू किया है, आप वो देख सकते हैं। हाँ, लेकिन थोड़ा सा एक अगर अपडेटेड जस्ट लेटेस्ट आप अपडेशन इंडियन GEOGRAPHY को पढ़ते हैं, वो किसी भी बुक से आप पढ़िए, उतना ही बेहतर आप उसका आंसर कर सकते हैं, क्योंकि इंडियन GEOGRAPHY में थोड़ा मार्क्स करंट चीज़ों को, क्योंकि क्वेश्चन करंट से रिलेटेड रहता है। अगर आप कहीं देखेंगे कि अगर कोई आ, मुझे आ, एक कोई भी जैसे एक कोई नहर का ही निर्माण हुआ तो वहाँ के आसपास से उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ ऑप्शनल में आपको पेपर टू में थोड़ा सा मतलब डायरेक्टली क्वेश्चन कभी करंट अफेयर से नहीं रहते, क्योंकि इसमें चैप्टर भी आप देख सकते हैं, इसमें दिया है इन्होंने कि नहीं, समकालीन मुद्दे आप देख सकते हैं। हालांकि ये समकालीन मुद्दे इनका कहने का तात्पर्य ही रहता है ऑप्शन सब्जेक्ट में जो उन्होंने लास्ट में एक आप चैप्टर देखेंगे या टॉपिक देखेंगे सिलेबस में कि समकालीन मुद्दों पर क्वेश्चन आएंगे, तो वो समकालीन मुद्दे ऑब्वियसली बात है कि करंट में जो इश्यूज चर्चे में हैं उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पेपर टू में पूछे जा सकते हैं। तो थोड़ा सा बेहतर रहेगा कि आप एक बुक और फॉलो करें, अदरवाइज बेस बनाने के लिए ये बुक सफिशियंट है। तो देख लेते हैं फिजिकल सेटलिंग कैसी तरीके से वहाँ पे संसाधन, कृषि एंड इंडस्ट्री। मैं कुछ चैप्टर्स के आपके सामने लैंग्वेज भी डिस्कस करूँगा। डिस्कस का मतलब आप उसको पॉज करके मैं कुछ चैप्टर्स आपको दिखाता हूँ, एक दो पैराग्राफ मैं आपके लिए पढ़ भी देता हूँ, आप उससे लैंग्वेज, क्योंकि फाइनली आपको बुक का कंटेंट और फिर दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी बुक के लेने के लिए कि आप उस लैंग्वेज से कितना बेहतर आप उस टॉपिक को कंटेन कर पाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं लैंग्वेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। तो agriculture, industry and transport का trade and cultural setting settlement India की and regional development and planning and political aspect, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अक्सर यूपीएससी या स्टेट पीसीएस में पॉलिटिकल एस्पेक्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पेपर टू में, इवन पेपर वन में भी कुछ क्वेश्चन रीजनल जो मैंने आपको ये चैप्टर दिखाया वहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, और एस्पिरेंट को लगता है कि कहाँ ये जीएस से रिलेटेड यानी approx GS I mean polity type की चीज़ें कहाँ पे देखने को मिल गई। आप देख सकते हैं रीजनल प्लानिंग किस तरीके से की जाती है, तो वो देखने को मिल जाते हैं, तो थोड़ा सा वो होता है। लेकिन आपको यहाँ पे वो भी सीमा पार आतंकवाद आपको देखने को लगेगा कि आईआर का क्वेश्चन यहाँ पे कहाँ से आ गया। तो यू मतलब एक तरीके से GEOGRAPHY एक ऐसा ऑप्शनल है जो जीएस के बहुत सारे आयाम को अप्रॉक्स देखा जाए तो एक संश्लेषित तरीके से तो बहुत सारे आयाम को वो कवर करता ही है। तो आप अगर आपको GEOGRAPHY ऑप्शनल बेहतर मार्क्स चाहिए तो आपको कहीं ना कहीं जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको एब्जॉर्ब करता रहना पड़ेगा। और ये तो ऑब्वियस सी बात है कि आप अगर GEOGRAPHY ऑप्शनल आपका है तो वो आपके जीएस में नो डाउट काफ़ी फायदा देता है। तो जैसे आप देख सकते हैं इसमें आईआर के भी हैं, सीमा पार आतंकवाद यानी हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के साथ साथ जो पड़ोसी देशों के साथ डिस्प्यूट वगैरह हैं वो भी यहाँ पे आपको दक्षिण एशिया में कैसी जियो पॉलिटिक्स चलती रहती है, भू राजनीति, हिंद महासागर की, ये बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब इनका इनका एक तरीके से मुझे लगता है कि हर दो साल में ना ये क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है कि इंडियन ओशियन में किस तरीके से जियो पॉलिटिक्स चलती रहती है और क्यों इंपॉर्टेंट है, इंडियन ओशियन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और भारत उस पर क्या रोल अदा कर सकता है। One of the most important and favourite question of UPSC and state PCS.
कंटेम्प्रेरी इशू आप देख सकते हैं, जो भी भूकंप सुनामी अगर कहीं पे आई, जैसे अभी आपने बहुत सारा इस साल कोरोना के दौर में आपने कई जगह पे बाढ़ एक तरीके से चक्रवात आते देखा होगा, और अभी बाढ़ की तो इतनी ज़्यादा संभावना हर जगह आपने सुना होगा इस मानसून में, तो वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट इस साल के लिए ऑब्वियस हो जाता है। चलिए, ये हुआ टोटल जितने भी चैप्टर्स हैं उनका एक समरी कि क्या-क्या चैप्टर्स दिए हुए हैं। विषय सूची के बारे में हमने देख लिया। अंत में हम चलिए बात कर लेते हैं, ये सब वो चीज़ दिया हुआ है कि कहाँ पे किस पेज में क्या-क्या बातें की गई हैं। जैसे पेज नंबर 10.14 में भारत में बेरोजगारी की संख्या तथा बेरोजगारी सूचकांक, ये चैप्टर इसमें इंक्लूड किया गया है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश 10.28, आपको लगेगा इकोनॉमिक्स भी इसमें कहाँ से आएगी, सारा कुछ मैंने वही बोला ना कि ये इतना इम्पोर्टेंट हो जाता है कि हाँ, हर जगह आपको ये, ये ऑप्शनल काम आता है। और इन्होंने एक जगह पे अगर आप कोई वो मतलब मैप आप देखना चाहते हैं तो किस चीज़ का, जैसे आप एक पर्वत के अपनति और उपनति का देखना चाहें, भ्रंश के प्रकार देखना चाहें, ब्लैक फॉरेस्ट या राइन दरार घाटी कहाँ पे है, इस तरीके के मैप आपको कहाँ पे मिलेंगे, एक जगह पे इन्होंने पूरी की पूरी सूची लिस्ट बना दी है जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। आप देख सकते हैं पूरी की पूरी सूची, क्योंकि मैप GEOGRAPHY की आत्मा होती है और उसके बगैर तो आप GEOGRAPHY में मार्क्स पा ही नहीं सकते हैं, क्योंकि मैप आप कोई बहुत सारी चीज़ें याद नहीं कर सकते हैं। बट अगर आपके मैप, अगर आपकी फोटो मेमोरी इमेज जनरली रहती है, फोटो मेमोरी इमेज है, तो आप बहुत सारे क्वेश्चन पीटी के एज वेल एज मेंस के सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको मैप पता है कि हाँ इस तरीके से। अब स्टार्ट करते हैं यूनिट वन, पेपर वन, पेपर वन का चैप्टर प्रिंसिपल ऑफ GEOGRAPHY. ठीक है, ये रहा पेपर पहला चैप्टर जियोमॉर्फोलॉजी। आप देख सकते हैं कि बहुत बेहतर तरीके से इन्होंने कंपाइल किया है। आ, मैं आपको कुछ चैप्टर का रिव्यू दिखाई देता हूँ जिससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि हाँ इन्होंने पिक्चर्स भी उस तरीके की बनाई हैं, फोटो नहीं इन्होंने लगा दी है खींचकर, ना कहीं पे उस तरीके का, उस टाइप का बनाया है कि जिसको आप पेपर में बना सकें और मार्क्स आप बेहतर तरीके से उसको समझा सकें। उसी टाइप का इन्होंने पूरे के पूरे इमेजेस बनाए, आप आसानी से देख सकते हैं। ये इस बुक की बहुत बेहतर खासियत है कि इन्होंने पिक्चर्स वही बनाए हैं जो आप एग्ज़ाम में पेपर में बना सकते हैं। कैसी यार, आप पॉज करके कुछ चैप इन चैप्टरों की वो पढ़ सकते हैं लैंग्वेज, बस आपको बहुत ही सिंपल और बहुत बेहतर तरीके से इन्होंने चीज़ों को समझाई है। अगर आपको ये बुक बहुत ज़्यादा जैसे लगता नहीं है कि बहुत मोटी बुक है, उसको कौन उठाए, पढ़ने से डर लगता है, तो आप इस बुक को लाइए और उसको चैप्टर वाइज फाड़ कर डिवाइड कर लीजिए, जिससे आपको पतली पतली बुक में ये चार पांच बुकों में, छः बुकों में या दस बुक दस बुक्स में आप इसको डिवाइड कर लीजिए, चैप्टर वाइज आप इसको डिवाइड कर लीजिए, आपका डर अंदर से ख़त्म हो जाएगा कि इतनी मोटी बुक कैसे ख़त्म होगी। आसानी से हो जाती है, बस आपको एक कंसिस्टेंटली एक कंटिन्यूटी चाहिए होती है उस बुक के प्रति, आसानी से आप उस बुक पे पकड़ बना सकते हैं। ठीक है, ये था टोटल। आ, मुझे लगता है कि GEOGRAPHY OPTIONAL के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट कंपाइलेशन है। जनरली इस टाइप की चीज़ें मिलती नहीं हैं, तो थोड़ा सा GEOGRAPHY के जो स्टूडेंट होते हैं, GEOGRAPHY OPTIONAL जो पढ़ते हैं, उनके लिए थोड़ा सा, क्योंकि ऑब्वियस है कि इतना ज़्यादा टॉपिक होता है और वो सब कुछ कवर करना होता है, और अगर वो एक जगह पे सही बेहतर तरीके से मिल जाए तो आप ऑब्वियस है नंबर आप बेहतर कर सकते हैं। और दूसरी, जैसे इसकी अन्य जो बुकें हैं, बुक्स सॉरी, जो बुक्स आपको पढ़नी होती है, सविंदर सिंह हो गया, आ, उनकी बुक भी बहुत बेहतर है जियो, लेकिन वो सिर्फ है वो आकृति विज्ञान के लिए, जियोमॉर्फोलॉजी के लिए बेहतर दिया है, और उसकी लैंग्वेज थोड़ा सा मुझे टफ कहीं कहीं लग जाती है। हाँ, जो नए स्टूडेंट हैं उनको समझने में थोड़ा मेहनत वो हो सकती है, बट फाइनली जैसे ये देख सकते हैं आप, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत और प्लेट परिवर्तन के सिद्धांत में क्या डिफरेंस है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, और इन्होंने बाकायदे टेबल बनाकर यहाँ पे इन्होंने डाला है, क्योंकि ये नया एडिशन इन्होंने ना आज के पॉइंट ऑफ, क्योंकि वो मुझे लगता है सात आठ साल पुराना एडिशन था, तो उन्होंने उस समय के पॉइंट ऑफ व्यू से उस टाइप के क्वेश्चन शायद आते रहे होंगे, लेकिन आज के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बुक थोड़ा सा आ, आ, प्रासंगिक नहीं रह गई है, मैं कहना चाहूँगा। लेकिन हाँ ठीक है, आप उसको उसको भी अगर फॉलो अप कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नए एडिशन में इन्होंने ना कुछ चीज़ों को जो पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे कि जब किसी कारणवश भूमि में कंपन पैदा होता है तो भूकंप है, लेकिन ये तो चलो बहुत सीधी सी बात हो गई, लेकिन भूकंप की तीव्रता एवं परिमाप को क्रमशः मर्कली एंड रिएक्टर मा, मापनी द्वारा मापा जाता है। भूकंप तीव्रता को भूकंप द्वारा भूमि, ये तो एकदम भूकंप जनरली क्योंकि बहुत बेसिक चैप्टर होते हैं तो लोगों को पता भी रहते हैं, कुछ चैप्टर जो आगे आपको मिलेंगे वो बहुत बेहतर तरीके से कंपाइलेशन। तो टोटल कितने पेज हैं जियोमॉर्फोलॉजी के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, डेविस का क्या मत था एंड पेंग का क्या मत था। ऑप्शनल के लिए मुझे लगता है कि डेविस एंड पेंक अक्सर पूछते रहते हैं, डेविस का आदर्श भौगोलिक चक्र क्या है, या फिर अपरदन के जो चीज़ें हैं, अपरदन किस तरीके से कितने प्रकार से अपरदन होते हैं, एंड अनाच्छादन कालक्रम, फिर जलमाग्र आकृति, एंड ये देख सकते हैं पिक्चर्स इतने बेहतर हैं कि आपको आसानी से वो टॉपिक समझ में आ जाएगा। चलिए, पेडी प्लेन क्या होता है, स्पेशली क्वेश्चन मुझे 2016 या 17 के मेंस में पेडी प्लेन का डायरेक्ट क्वेश्चन मुझे यूपीएससी में देखने को मिला था। एंड चलिए आगे बात कर लेते हैं। बहुत बड़ा चैप्टर जियोमॉर्फोलॉजी है, 200 अप्रॉक्स 164 पेजेस में इन्होंने जियोमॉर्फोलॉजी के बहुत सारे टॉपिक कवर किए हैं। आप देख सकते हैं जियोमॉर्फोलॉजी ही बहुत मोटी है, आपको ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको कम किसी तरीके से कम मिलने वाले हैं। और लास्ट में one of the most important चीज़ है कि प्रीवियस ईयर के पेपर देखे बगैर तो आपको एग्जाम में जाना ही नहीं चाहिए, उनको सॉल्व करें, बार बार प्रैक्टिस करें, तभी जाके आप एग्जाम में बेहतर स्कोर कर सकते हैं। तो इसलिए प्रीवियस ईयर के सारे पेपर्स के जो टॉपिक वाइज क्वेश्चन, जैसे कि क्योंकि अगर आप पेपर डाउनलोड करते हैं तो उसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, तो आपने वो टॉपिक तैयार किया, फिर आप उसको कैसे प्रैक्टिस करें, ये भी आपके सामने एक बड़ा रोड़ा खड़ा हो जाता है। तो आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन इन्होंने कंपाइल करके दे दिया है कि यूपीएससी में कौन आ, मतलब इस टॉपिक से क्या-क्या क्वेश्चन आए थे, तो आपने टॉपिक अगर मजबूत किया तो उनके क्वेश्चन आप सॉल्व कर लें, आप चैप्टर में महारत हासिल कर लेंगे। यही तरीका होता है हर एग्जाम को बेहतर करने के लिए। फिर क्लाइमेटोलॉजी देख सकते हैं, इसको भी मैं चैप्टर को आपको थोड़ा सा वैसे करके दिखा देता हूँ। इतनी मोटी बुक को बार पलटना तो मतलब ए, मुझे लगता है कि 10-12 घंटे में भी ये नहीं बुक पलट जाएगी। तो मैं थोड़ा सा स्पीडली, क्योंकि जलवायु विज्ञान को लेकर भी थोड़ा सा दिमाग पे रहता है कि अच्छा कंपाइलेशन और अच्छे मैप एंड पिक्चर्स मिल जाते हैं तो हम और बेहतर कर पाते हैं। चलिए, you can see here and oceanography, one of the most important chapter, and you can see that. अब हम डायरेक्टली ह्यूमन GEOGRAPHY पे आएंगे, क्योंकि अगर हमने यही चैप्टर जिस दिखाते रह गए तो थोड़ा सा ये रहा human geography, regional and dichotomy अक्सर क्वेश्चन पूछता रहता है, different between the see systematic geography and regional geography and ये ह्यूमन GEOGRAPHY से रिलेटेड जो भी सिद्धांत हैं, चाहे वो पर्यावरण संभववाद का सिद्धांत हो या पर्यावरण निश्चयवाद का सिद्धांत हो, चार्ल्स डार्विन ने क्या दिया, पॉजिटिविज्म यानी संभववाद या संभववाद क्या होता है, संभावनावाद बहुत बेहतर तरीके से डिफरेंस करके इन्होंने मात्रात्मक क्रांति के बाद ये तो कई बार इन्होंने क्वेश्चन पूछे। एंड हम आपको दिखाना जो चाह रहे थे, ये पहला चैप्टर एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट भी है और यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो जो चीज़ इकोनॉमिक का ये चैप्टर हो गया। आप देख सकते हैं मैप तो इन्होंने बहुत थोक के भाव भर भर के इन्होंने दिए हैं, क्योंकि सारे टॉपिक आपके बेहतर तरीके से मुझे लगता है कि क्लियर हो जाएंगे। चलिए, ये था ह्यूमन GEOGRAPHY एंड अब आ जाते हैं हम इंडियन GEOGRAPHY में। ये सिद्धांत जितने आपको मैंने बताया था कि मॉडल सिद्धांत और जो भी नियम बहुत बेहतर तरीके से इन्होंने दिया है, जैसे आप देख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा एवं सीमांत, एंड ये कई जगह का एग्जाम्पल इन्होंने कंपाइल किया है अच्छे तरीके से। एंड ये आ गया इंडियन GEOGRAPHY. एक बार मैं इसको थोड़ा सा, क्योंकि ये मॉडल तो ऑब्वियस है, क्वेश्चन पूछना ही है हर जगह, स्टेट पीसीएस यूपीएससी ये फेवरेट टॉपिक होता है। माल्थस हो गया, मार्क्स हो गया, इन सब के सिद्धांत हो गए, क्रिस्टलर लॉस का केंद्रीय स्थल का सिद्धांत, सेंट्रल प्लेस, ये देखिए पिक्चर्स आप देख सकते हैं। तो मुझे लगता है आई होप सो कि आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और ये रहा आपका पहला चैप्टर इंडियन GEOGRAPHY का मैप आप देख सकते हैं। एंड भौतिक विन्यास में ये देखिए, आपको ऐसा मतलब मुझे लगता है कि बेहतर कंपाइलेशन इन्होंने कहाँ पे क्या है, किस तरीके से आपको मैप फिर आप बना सकें एग्ज़ाम में, उसी को मद्देनज़र, जैसे उत्तरी भारत का विशाल मैदान पूरा का पूरा इन्होंने अच्छे तरीके से बांटा है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि ये मेंस के ऑप्शनल के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन इनके जो मैप्स हैं और इनका जो कंपाइलेशन है वो आपको जीएस में भी बहुत फ़ायदा देगा, ऑब्वियस है। ठीक है, ये था भारत के जलवायु प्रदेश। उसके पश्चात आप देख सकते हैं एग्रीकल्चर कहाँ पे क्या, जैसे जोत का आकार कहाँ पे कितना है, इस द मैप से आपको उन्होंने बता दिया। ये कृषि की उत्पादकता कहाँ पे कितनी है आप देख सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, नॉर्थ के जो प्लेन है यानी मैदान है वहाँ पे ज़्यादा उत्पादकता होगी। एंड कृषि दक्षता, भारत के हरित क्रांति क्या सफल हुई, पशुधन संसाधन, लाइव स्टॉक, जल क्रांति, सारी चीज़ें। इंडस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं, सूती वस्त्र उद्योग and steel plants, paper industry important नहीं, लेकिन फिर भी सारा इंडस्ट्री इन्होंने अच्छे से कंपाइल किया है। एंड नेशनल हाईवेज, रेलवेज, सारी चीज़ें, माल ढुलाई के गलियारे, आंतरिक जलमार्ग, पत्तन, एयरपोर्ट यानी राम सेतु, ये तो यूपीएससी, एमएसआई, स्टेट पीसीएस में इन्होंने ये क्वेश्चन पूछा था। एंड एयर इंडिया पाइपलाइन आप देख सकते हैं, सारे के सारे पाइपलाइन आप पूरा मैप में आप देख सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक पाइपलाइन, जैसे कि यहाँ बरौनी, बरौनी से फिर इलाहाबाद, अयोध्या, कानपुर, जगदीशपुर, सहारनपुर, ये सब टाइप से पाइपलाइन, तेल और गैस पाइपलाइन का विस्तारित किया गया है। प्रमुख पत्तन। चलिए नेक्स्ट चैप्टर, हाँ, सांस्कृतिक विन्यास तो ऑब्वियस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अनुसूचित जनजातियों की साक्षरता कहाँ पे कौन सी, जैसे भील जनजाति, यू कैन सी हियर. एक बार मैप से अगर आप देख लेते हैं कि अच्छा ये महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश के बॉर्डर में, तो ये आपको कहीं ना कहीं याद नहीं करना पड़ता बार बार। तो एक बेहतर आ, मुझे लगता है कि इन्होंने कंपाइल गोंड जनजाति का हम आपको दिखा देते हैं एक तरीके से, भारत की सबसे बड़ी जनजाति इतने बड़े क्षेत्र में, तो आप मैप से वहाँ पे बना भी देंगे तो मुझे लगता है कि मुंडा जनजाति, टो टोडा जनजाति नीलगिरी की पहाड़ियों में, एंड थारू जनजाति देख सकते हैं आप उत्तर प्रदेश, नागालैंड में नागालैंड जनजाति, खासी जनजाति कहाँ पे पाई जाती है, गद्दी जनजाति अक्सर ही ये तो पीटी में तो मुझे लगता है कि मैचिंग में कई बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, स्पेशली यूपी पीसीएस में। एंड जनसंख्या घनत्व के बाद इन्होंने जो मुझे लगता है जनसंख्या के आंकड़े लिए हैं वो 2001 के ही आंकड़े लिए हैं, 2011 के नहीं लिए। बस यहाँ पे थोड़ा सा मात खा जाती है ये बुक, जो कि लास्ट एडिशन में भी यही समस्या थी, इस बार भी इन्होंने उसी को लिया है, इन्होंने उसको बदला नहीं है, तो थोड़ा सा दिक्कत होती है, बट आप वो आंकड़े कहीं से भी रेफर कर सकते हैं, उतना दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए ये था टोटल आपके सामने ये बुक, पूरी बुक सोचिए हमें रिव्यू करने में 25 मिनट लग गए। सो, ये हो गए जितने भी राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में हिंद महासागर की इम्पोर्टेंस मैंने जैसा आपको बताया था, एंड लेटेस्ट जितने मुद्दे हैं आप देख सकते हैं, ये रहा आपके सामने। तो फाइनली मैंने आ, पूरी बुक का जितना मुझसे हो पाया, आप पॉज करके वो सारे चैप्टर्स जितने मैंने पेजेस आपको दिखाए हैं उनको आप पढ़कर लैंग्वेज आप उसकी समझ सकते हैं। सो ऑल ऑफ दिस, तो आपको ये बुक का रिव्यू कैसा लगा ज़रूर बताएं, कमेंट ज़रूर करें, जिससे हमारा मोटिवेशन थोड़ा सा बढ़ता है और इसी तरीके से वीडियोस लाने के लिए हम थोड़ा सा उत्साहित रहते हैं। तो अगर आपको भी किसी बुक के बारे में रिव्यू चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट करिए। इसी तरीके से बने रहें। अगर आपको इस बुक को ऑर्डर करना है तो हमारे वीडियो के लास्ट में आपको डिटेल मिल जाएगी, आप वहाँ से होम डिलीवरी करा सकते हैं। Thank you for watching our video. Thank you.